चाहे सीमा को सुरक्षित रखने की बात हो, चाहे गंगा सफाई की बात हो, जितने विवाद, चाहे संसद को अपराधियों से मुक्त कर देने की बात हो सौधीनों में, हर वादा जुमला सावित हुआ है. जो इस दहशत में है कि कब उनके सरकारी उपकरम को बेच दिया जाएगा निजी हाथों में लगातार पढ़ाई कमाय दवाई की बात करते रहें आपने देखा है जिसको हम मेंस्ट्रीम मीडिया मानते हैं आप हम मानते हैं मैं तो इसको मीडिया मानता नहीं है इसका मतलब यह तो नहीं अब हम भूखे पेट रहें अपना रोज़गार गवादे और बैटके देखते रहें कि अफगानिस्तान में क्या हुआ है हम पेट्रोल सो रुपे खरीदते रहें और जवाब हमको मिले कि अफगानिस्तान चले जाओ नमस्कार मैं जसी मुलख आप देख रहे हैं नेशनल दस्तक अभी हम सीपी में हैं कनाद प्लेस के राजीब चोग पे खड़े हैं यहां पे युवा हला बोल ने एक कॉल दिया था बेरोजगार दिवस मनाने का देश के अलग अलग तरीके से लोग नाराजगी दिखा रहे हैं और परधान मंतरी तक अपना संदेश पहुचा रहे हैं आज परधान मंतरी का जन्म दीवस है इस जन्म दीवस को आज दिल्ली में युवाहला बोल ने कॉल दिया था बेरोजगार दीवस मनाने का बहुत अलग अंदास से इन्होंने केक काटा पुलिस वाले को खिलाया हमारे साथ युवाहला बोल के के तरफ से इस वक्त अनुपम जी है ये बता ही है ये बेरोजगारी दीवस बनानी की ज़रूद क्यों पड़ी है अपको अरे बहुत जरूद है देखे हमारे देश में तो इस वक्त देश की सबसे गंभीर समस्या जो है वो बेरोजगारी है और ये बात हम आज से नहीं पिछले कई सालों से लगातार कहते हैं और बेरोजगारी दीवस या जुमला दीवस जो हम लोग मना रहे हैं वो इस कारण से मना रहे हैं कि जो प्रधान मंतरी नरेंदर मोधी हैं उन्होंने पिछले साथ साल में जितने भी वादे किये थे चाहे वो बेरोजगार युवाओं से रोजगार को लेकर वादे हो चाहे महिलाओं से सुरक्षा को लेकर हो चाहे किसानों से फसल की किमत को लेकर हो चाहे काला धन भारत लाने की बात हो चाहे सीमा को सुरक्षित रखने की बात हो चाहे गंगा सफाई की बात हो जितने भी बात चाहे संसद को अपराधियों से मुक्त कर देने की बात हो सौधीनों में हर वादा जुमला साबित हुआ है और ऐसे में जो है बड़ा लाजमी है कि उनको अगर याद किया जाए किसी एक शब्द जो प्रतीक है सबसे मजबूती से उनके साथ जो जुड़ा हुआ है वो है जुमला और देखे चौदरी चरण सिंग के साथ किसानों का एक वो जुड़ा हुआ था वो पहचान थी तो किसान दिवस मनाया जाता है उनकी जहनती पर सर्वपली रादा कृष्णन के लिए सिक्षक दिवस मनाया जाता है पंडित नहरू के लिए बाल दिवस मनाया जाता है लेकिन प्रदानमंत्री जी का पहचान और उनकी जो महबत है वो जुमलों से सबसे जादा है तो इसलिए जुमला दिवस हम लोग मना रहे हैं और इसलिए मना रहे हैं क्योंकि ये लगातार हर तरह के वादे उनके जुमले साबित हुए है इसलिए आज हमने अपील किया कि देश भर में जो unemployed youth है चाहे सरकारी कर्मचारी जो इस दहशत में है कि कब उनके सरकारी उपक्रम को बेच दिया जाएगा निजी हाथों में मोदी जी के चंद मित्रों के हाथ में बैंकों को रेलवे को कई सरकारी उपक्रमों को जो बेचा जा रहा है चाहे आम जनता जो महंगाई से तरस्त है तो बेरोजगारी महंगाई निजी करण ये तीन मुख्य मुद्धे हैं जिनको लेकर देश भर में आज मोदी जी के जन दिन के उपलक्ष में जुमला दिवस मनाया गया है बिरोजगारी दिवस मनाया गया है और हम ये हाइलाइट करने की कोशिश कर रहे हैं कि अगर अब भी प्रधान मंतरी मोदी या उनकी सरकार गंभीर नहीं होती है अपने वादों के प्रती और पढ़ाई कमाई दवाई जैसे असल मुद्दों के प्रती है अगर इन पर ये सरकार गंभीर नहीं होती काम करना नहीं शुरू करती तो बहुत संभव है कि आने वाले समय में हर साल मोदी जी का जो जन दिन है वो जुमला दिवस के तोर पर ही याद किया जाएगा जुमला दिवस के तोर पर ही मनाया जाएगा लेकिन आप जिस मेनुफेस्टो की बात कर रहे हैं कि उन्होंने मेनुफेस्टो में जो वादे किये वो पूरा नहीं कर रहे हैं तो धीरे धीरे तो कर रहे हैं तीन सौ सतर पे उन्होंने काम किया उसके बा उन्होंने काम क्या किया है उसका सीधे तोर पे भारत के बिरोजगार युवाओं के जीवन पर क्या प्रभाव पड़ता है। उसका मुझे नहीं लगता है कि देश के आम जनों के जीवन पर उसका कोई प्रभाव है किसी भी ढंग से तो उसकी तो बात करना ही मतलब बेकार है फिजूल में वहां यह मुद्दा नहीं है जो प्राइवेट जितने भी सर्वे हो रहे हैं या उनकी तरफ से जो रिपोर्ट आ रही है उसमें यह दिखाया जा रहा है कि परधान मंत्री की लोग पी रहता और दिनों दिन बढ़ती जा रही है या बढ़ी है वहां तक आपकी बात पहु मेंस्ट्रीम मीडिया मानते हैं आप हम मानते हैं मैं तो उसको मीडिया मानता नहीं है हम तो उनसे उम्मीद नहीं करते हैं कि वह देश के आम लोगों के देश के युवाओं किसानों महिलाओं की जो असल समस्या है उसकी उसको वह अभिवेक्ट करेंगे उसको वह कहीं से भ बात कर रहे हैं और पब्लिक ओपिनियन को मैनुफेक्चर किया जा रहा है उल जलूल मुद्दो को लेकर अब देश में दिन राज जो है आप अफगानिस्तान दिखाते रहेंगे ठीक है भाई अफगानिस्तान में गलत हुआ है हम सब विरोध करते हैं जो अफगानिस्तान मे हो रही है हम उस जहां से में नहीं आने वाले हैं इसको लेकर हम सपस्ट हैं लगातार यही काम हम जमीन से लेकर वर्चुल मीडिया से लेकर सभी लोगतांत्रिक माध्यमों से हम यही काम करने की कोशिश कर रहे हैं क्या आपके इसी करम में आप आगे कि इसी लड़ाई को आ प्रेशान है पीडित है उन सब को एक जुट करने की कोशिश कर रहे हैं उन सब को एक मंच पे लाके मजबूती से बुलंदी के साथ आवाज उठाने की कोशिश कर रहे हैं ताकि इस सरकार पे दबाव बन सके देश व्यापी युवा अंदोलन की आवशकता है आज हमारा देश तभी बचेगा अगर यूथ मुव्मेंट एक बड़े स्तर पे कंस्ट्रक्टिव यूथ मुव्मेंट होगा हम पूरी ताकत लगा रहे हैं कि देश में एक बड़ा युवा अंदोलन तयार हो के दोरान भी उत्तर प्रदेश में भी हम पढ़ाई कमाई दवाई के मुद्दे को लेकर जाएंगे हम सीधे तो अरपी चुनाओं नहीं लड़ रहे हैं लेकिन हम पूरी तरह से सक्रिये रहेंगे चुनाओं के दोरान और कोशिश करेंगे कि सरकार और जो राजनितिक विम तबी ऐसे में आपकी रणेनीती क्या होगी हमारी रणेनीती यही है कि हम लगातार अपनी बात करते जाएं हम लगातार उन मुद्दों की बात करते जाएं जिन मुद्दों से हमारे जीवन पर असर पड़ता है प्रभाव पड़ता है हम लगातार उसकी बात करते रहेंगे अपने लोगों को अपने साथ जो बेरुजगार लोग हैं खास करके वो लोग जो लोग सरकारी वैकेंसी निकलने के बाद एक्जाम देते हैं एक्जाम के बाद फीजिकल होता है उनका फीजिकल के बाद वो सारी परक्रिया जो जिसके बाद उनको नौकरी करनी होती है लेकिन आज तक बहुत ऐसे लोग हैं जिनको नौकरी नहीं मिल पाती है वो सारे लोग यहां पर इकठा होके जुंगला देश मनाये केक काठा पुलिस वाले को खिलाया और बहुत अलग अंदाज में डेख सकते हैं यहां पर अभी भी जोगों को सिबाइट ले रहें उनकी परितिया जान रहें लेकिन यह यह सच है इस वक्त तभी कि जो जिसका परतीक होता है जो जिसका आईडियल होता है उस तोर से उसको मनाया जाता है चाहे वो शक्ति दिवस के तोर पे हम इνडरा गान्धी की बात करें या बाल दिवस के तोर पे जवाहल निरू ऐसे बहुत सारे यहां पे आईकन रहें जो जिनके परतीक रहें उस रूप से मनाया जाता है लेकिन पिछले चार-पांच सालों में पांच सालों से तक्रिमन देश के अलग-अलग हिस्से में आज के दिन जो 17 सेप्टेंबर है आज परदान मंतरी मोदी जी का जन्म दिवस है बठड़े है उनका आज तो आज के दिन लोग अलग-अलग हिस्से में जुमला दिवस तो कहीं बेरोजगारी दिवस के तौर पे मना रहे हैं उसकी सबसे बड़ी वज़े यह है कि जो वायदे उन्होंने किये थे रोजगार को ल सबस्क्राइब करने के लिए रेट कलर के सबस्क्राइब बटन को दवाएं फिर बेल आइकन की घंटी दवाएं निसर दस्ता को बचाने के लिए बहुत जरूरी है कि हर ख़बर को शेर करे लाइक करे कमेंट जरूर करे